आपको डिली लाइब क्लासे स्ट्रक्चिर कोर्स लाइब टेस्ट और अनलिमिटेड एक्सेस बहुत सारी पैथरीन वीडियो का अनकैडमी प्रोवाइड करता है इंडिया के टॉप मोस्ट एडुकेटर लाइक मुनाल पटेल नूमन सैनी अब हम बात करते हैं यूपीसी सीएसी सब्सक्रिप्शन के बारे में अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं अनकैडमी पे और कोर्ट इस्तमाल करते हैं आलोक वाइटी का तो जिसकी कॉस्ट 64,000 पढ़ती है वो आपको पढ़ेगा 57,600 रुपीस का तो प्लीज इस कोर्ट का इस्तमाल कीजिए UPSC CAC सब्सक्रिप्शन या फिर कोई औ अगरेगा 57,000 पाइटी के तो आप लोग जितने भी आपके अंसर आप निकालते हैं ठीक है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में यह लिखा कीजिए कि आप कितने एंसर दे पारें कितने मैंसे ठीक है ताकि पता चलता रहे हैं कि कितने स्ट्रुएंट्स क्या किस तरीके से कर है ठीक है तो चलिए पहला कुशन ट्राइ कीजिए तो आपको करेक्ट स्टेट्मेंट बतानी है रिलेटेट टू न्यू रूल्स जो अभी आए हैं किसे रेगुलेट करने के लिए किसे एक्जॉर्टिक स्पीशीज को एक्जॉर्टिव वाइल्ड लाइक स्पीशीज जो ह है उन्हें जो गुर्ण करना कि लिए जो नहीं रूल्स आए हैं उस से रिलेक्ट आपको जो नहीं रूल्स आए उससे इसे कुशन सामने तो इसे वार लेकैं पुश्ट करेंने तो पहला कि वेड़ को राइल्द कर बोर्णाशीम लेट है कि कुभट एंट लिचम ऑम्र दो यह गलत है तो इसके वाले नहीं आएंगे तो correct answer हो जाएगा आपका C that is 1 and 2 ठीक है चले तो यह देखे है यह न्यूज आई थी पूरी की पूरी ठीक है यहां से पूरा का पूरा ही आया था पूरा का पूरा पूरा पूर्शन तो इसी से पूरा कोश्चन बनाया होगा है ठीक है चले तो देखते है correct answer का है correct answer है आपका C correct answer is C तो environment ministry नहीं गाइडलाइज जारी कि इसके लिए exotic wildlife species के लिए कौन देखेगा wildlife crime control bureau देखेगा कौन आते है appendix 1 second or third जो है sites के अंदर जितने जानवर आएंगे वो सब आएंगे इसके अंदर और जो wildlife protection act के अंदर जिने protection available है जिने species को वो इसके अंदर include नहीं होंगे ठीक है currently किसके अंदर है director general of foreign trade ministry of commerce and industry के अंदर ठीक है next है अब चीफ wildlife warden को भी क्या होगा पूरी की पूरी उसका जो भी stock है उसकी पूरी list बना के रखनी होगी पूरी inventory बनाई जाएगी और जो भी stockist है उसे 6 महीने के अंदर अपने stocks को declare करना होगा और हमने पहले ही पढ़ाए कि FATF ने पहले ही बता रखता है कि इनका जो trade है वो एक क् बन चुका है बहुत बड़ी problem बन चुका है ठीक है चलिए नेक्स कोश्चन फिर से आप साइट के लिए क्वी साइट न्यूज में था तो साइट से एड़े कोश्चन आपके सामने है फ्लाह ही पहले ही बता है इस इनका पिक मेंस एमने ऐड़े अंसरिग्स इंश्यक्शन प्राइट कैश्च टार्णा से एड़ था that they committed implement aid however it does not take the place of national laws देखे यह पहला वाला तो legally binding वाला तो ठीक है जो इस second line है यह वाले important आपको ध्यान रखनी है ठीक है कि यह effect नहीं करता उनके national laws से रिलेटेड ठीक है तो कोई national law बना की नहीं देता है यह उनका अपना national law चलता रहता है ठीक है तो पहली statement सही है second statement और India is a signatory and has ratified sites convention in 1976 तो यह भी सही है तो correct answer हो जाएगा आपका दी तीनों statement आपकी सही है ठीक है तो sites का full form क्या है convention on international trade in endangered species of wild bona and flora ठीक है international agreement है ठीक है और उसके बाद क्या है IUCN में IUCN के ज़रा 1963 में इसे क्या किया गया था लाया गया था 1975 में इसमें आ गया था force में आ गया था ठीक है और यह किसी भी तरीकी के national law बनाने की बात नहीं करता है इंडिया क्या है इसका signatory है ठीक है चलिए तो आब इसके बात करते हैं इसके appendices क्या क्या है तीन appendix है इसके अंदर ठीक है तो पहला आता है जो species extension के तरफ है income extent होने वाली है तो इनका जो trade होता है पूरी बहुत exceptional condition पर किया जाता है ठीक है इनका trade नहीं किया जा सकता है next है lower level of protection उती है second वाले में और third वाले में अगर कोई at least एक country उसके protection की बात करे ठीक है जैसे इंडिया बात करे और बाकी country उसके लिए साथ में आ जाए ठीक है तो वो उतार third list ठीक है next question है पीसी महा लनोबीस से related ठीक है तो आप सभी जानते हैं पीसी महा लनोबीस के बारे में तो इस question को solve करते हैं देखेते हैं और ध्यान रखिएगा आपको क्या statement निकालनी है इनके बारे में incorrect statement आपको पता करनी है ठीक है तो incorrect statement आप पहली देखते हैं he is best remembered for महालनोबीस distance a statical measure for being one of the measure of first planning commission for pre-India ठीक है he established Indian Statical Institute in 1931 in Delhi गलत यह कहां था कोलकता में था यह गलत है second वाला गलत है he also devised a statical method called fractal graphical analysis used for compare socio-economic condition of varied group यह भी सही है ठीक है third जो point आपको ध्यान रखना है fourth जो है statics day celebrated on 29th June ठीक है Statistication है ठीक है ठीक है पीसी महालनोबीस जी और इन्होंने महालनोबीस distance निकाला था ठीक है पैनिंग कमिशन की फॉर्मेशन में भी काम किया था anthropometry के बारे में भी इन्होंने इंडिया के लिए काम किया science of obtaining obtaining systematic measurement of human body ठीक है इसके लिए भी काम किया इन्होंने ठीक है father of modern statics in India माना जाता है इन्हें ठीक है और अभी जो क्या है 29 June को क्या बना जाता है statics day बना जाता है थीम क्या रखी गई है देख सकते हैं sustainable development goal 3 ensure healthy lives and promote well-being for all at all ages और STG 5 जो है achieve gender equality and empower all women and girls ठीक है तो अब इनके बारे में देखते हैं कुछ 1931 में इन्होंने क्या किया था ISI कि ISI इंडियन Statical Institute के स्थाफना की थी कहाँ पे कुलकता में ठीक है और एक सांख्या करके क्या है एक जनरल निकालते थे ठीक Autonomous Body जो है Ministry of Statics and Program Implementation उसकी formation के लिए काम किया CSO की NSS के लिए और ASI इन सब की formation के लिए इन्होंने काम किया ठीक है और बहुत सारे इन्होंने sample survey के models के जैसे pilot, optimal, penetrating, inter-penetrating यह सब इन्होंने कुछ models दिये, ठीक है, महल उन्होंनों अब इस डिस्टेंस दिया इन्होंने, ठीक है, cluster analysis के लिए, किसके लिए, cluster analysis के लिए, यह ध्यान रखना है आपको, ठीक है, और यह fractile graphical analysis भी यह लेकिया है, ठीक है, तो यह सारे points आपको ध्यान रखने हैं, next question आ रहा है आपके सामने से solve करत is related to, यह campaign किस से related है, water safe behavior से, covid safe behavior से, road safe behavior से या family relation safe behavior से, ठीक है, तो यह किस से related है, covid safe behavior से, तो correct answer हो जाएगा आपका B, कौन लेके आया है यह, नीती IO, empowered group जो है 6, वो लोग लेके आया है, ठीक है, क्या है, navigating the new normal, covid safe behavior, जैसे mask पहनना, ठीक है, ज्यादा बहार नहीं हो, यह सब सारा, ठीक है, web portal, media campaign, सब कुछ इसके लिए किया जा रहा है, Bill and Melinda Gates Foundation भी जो है, वो भी साथ में है, Center for Social and Behavioral Change और Ministry of Health and WCD भी साथ में है, ठीक है, ठीक है, next question है, धुरुआ चिप जो है, वो किसके लिए use होगी, recently news में है, धुरुआ चिप जो है, इसका इस्तमाल कहा हो गाया, navigation में, super computing में, cyber security में, agriculture में, mainly कहां use होने के लिए है, तो इसका correct answer है, यह, आपका, कहां use होगी, navigation में, ठीक है, science and tech कर रिलगे डिये खुशन हो जाएगा, तो किसने बनाया है, IIT Bombay ने बनाया है, navigation device है, ठीक है, तो US का GPS और हमारा जो naviq है, दोनों का इस्तमाल करेगा ठीक है, multiple frequency band पे काम करेगा, और उसके कारण क्या होगा, बहुत ज़्यादा accuracy यह बता पाएगा, किसी भी location की, ठीक है, तो अब बात करते हैं, समीर की, यह एक initiative है, इसकी नोडल ने जिंसी, रहेगी है, पूरे की पूरे इसकी, ठीक है, नाविक के बारे में जानते ही है, औ ठीक है, it is wetland, ठीक है, kole wetland is located, कहां पे है यह, यह आपको बताना है, कोले wetland, तमिलाडू में हैं, उरिसा में हैं, केरला में हैं, महराश्रा में हैं, तो खहां पे है यह, यह है आपकी केरला में, ठीक है, चलिए, next question आपके सामने है, याना डर्मो पॉर्मिसिस ठीक है तो यह जो है एक रियर बाइलोजिकल फिनॉमेना है देख लिजेगा जो भी प्रनाशियेट कर पाए आपको किसे इस व्यूड बाइ साइन्टिफिक कम्यूनिटी एस जैनेटिक एपरेशन इस रिलेटेड टू तो यह किस से रिलेटेड है आपको यह बताना है ठीक है एक बाइलोजिकल फिनॉमेना है इसमें पहला प्वाइंट ही क्या रहे है कि इंडविजेटेड होता है नोग के पास के लिभर में टिशु में तो वही यह फिनॉमेना कहता है जैनिट्रिंटिक एपरेशन का ठीक है चलें तो यह देख सकते हैं यह news आया था, पूरा article आया था, rare biological phenomena की इसमें देखने को मिल रहा है, dragonfly इसमें देखने को मिल रहा है, ठीक है, तो यह पूरी की पूरी चीज इन्हों ने देखी, कहां पे कोल, कोले, waterland, wetland में, कहां पे केरला में, ठीक है, तो इसमें इन्हों ने देखा कि जो कुछ चीजे जो है, जैसे कि इसके color से related कुछ थी, तो कुछ पार्ट जो है, वो male के उसमें दिखता है, और कुछ female के में उसमें दिखता है, तो इससे पता चला कि यह क्या दिखा रहा है, जैना डरोमोफोब्स दिखा रहा है, ठीक है, यानि male female दोनों के क्याना में tissue इसमें देखने को म मिलते हैं, और यह किसमें common होता है, ध्यान रखेगा, anthropoda और crutaceous में, यह common होता है, अब यह सब आगे biology किटम, तो basic जो biology है, आपकी NCRT level की वो आपको पढ़नी पड़ेगी, पूछ लेगा कि यह वाली जो चीजे है, ठीक है, गाइना ड्रोमोफोब्स, यह किस species में, किस किस मिलता है, ठीक है, तो यह देदेगा, आर्किंडा में मिलता है, crutaceous में, anthropoda में मिलता है, ठीक है, तो यह आपको चीजे थोड़ी ध्यान रखनी होंगी, ठीक है, चले, तो वही है, scarlet, keemar, इनमें देखने को मिला है, dragonfly होते हैं, ठीक है, कहां पे kोले, wetland में मिले हैं, तो तो genetic operation भी कहते हैं, rotatious और अकिंडास में और अंत्रोपोडा में देखने को मिलता है, ठीक है, तो ये सारे के सारे और dragonfly किस तरह काम करते हैं, ये bio indicator की तरह भी होते हैं, ठीक है, bio indicator की अगर कोई biology या फिर कोई भी environment में change हो रहा है, तो ये बता सकते हैं, ठीक है, और society of ordinate, जो है, यहाँ पर अपनी study कर रही है, ordinate की ठीक है, कहाँ पर कोले वेट लैंड, चलिए, next question अब solve करने की कोशिश कीजिए, ठीक है, lightning से रिलिटेड ये question है, तो इसमें पहला point ये कहता है, जो बिहार है, second number पर है, after उत्तर प्रदेश, incidents of lightning, lightning की incident में, बिहार second number पर, उत्तर प्रदेश नंबर वन पर है, दूसरा कह रहा है, इंडिया में, lightning strikes बहुत जादा people को मारती है, दूसरे extreme weather events से, ठीक है, तो ये वहला point और दोनों point सही है, next है, earth कह रहा है, earth is a bad conductor नहीं, earth is a good conductor of electricity, ठीक है, तो ये गलत statement है, और earth is electrically neutral, ये वाली तो सही है, ठीक है, next है, air is a good conductor of electricity, air is a bad conductor, poor conductor, तो ये भी गलत है, तो correct answer हो जाएगा आपका B1 and 2, ठीक है, तो यही पूरी बात है, ठीक है, South America में, Brazil में अभी सबसे recorded, लंबी lightning strike देखी गई है, ये 709 km की, जिसे add कर दिया गया है, इसमें mega flashes में, बिहाग second number पे, उत्तर प्रदेश number 1 पे है, किसमें lightning के through death होने वाले में, ठीक है, अब उसके बात देखते हैं, कि इसी से related lightning से पूरी related ये चीज़े हैं, आपको धियान रखने हैं, और उपर जो आस्मान होता है, उसमें positive negative charge बनते हैं, जिसके कारण क्या होता है, lightning आपकी आती है, ठीक है, तो ये points आपको धियान रखने हैं, ठीक है, बाकि geography जब आप basic पढ़ेंगे, तो उसमें पूरी की पूरी चीज़े आप यहाँ पे देखे सकते हैं, कि किस तरीके से पूरा lightning के क्या-क्या कारण होते हैं, ठीक है, तो अब इसमें कुछ points हम यहाँ पे देख लेते हैं, जो main points है, ठीक है, तो earth क्या है, good conductor of electricity है, ठीक है, good conductor of electricity है, और air जो हवा है, वो क्या है, poor conductor of electricity है, ठीक है, तो यह दुनों points आपको कुछ ध्यान रखने हैं, ठीक है, air is poor conductor of electricity, चलें, next question अब आपके सामने है, तो उसमें पहला कहा रहा है, correct option आपको निकालना है, तो section 490 जो है, अटल्टरी से रिलेटेड और इंडिन पेनल कोड, उसमें यह कहा गया है कि, cannot command married couple to remain loyal to each other for the fear of penal punishment, ठीक है, दूसरा कहता है, article 135 of Supreme Court has power to review its own judgment and order, दोनों गलत हैं, ठीक है, दोनों ही गलत हैं, ठीक है, तो इसा ही है, के वल, जो 3 है आपका, यानि D answer, वही आपका सही answer है, तो देखें, यह पूरा का पूरा है, Supreme Court ने एक review petition थी, कि से related, adultery से related, तो उसे पूरी तरीके से खारिज कर दिया है, ठीक है, तो वही पूरा का पूरा चीज है, आपको यह ध्यान अखना है, कौन सा section है, section 497 है, adultery से related, ठीक है, चलिए, तो उसी को देखते है, Supreme Court ने इसको पूरी तरह खारिज कर दिया, और उसमें क्या है, कि इसमें यह क्या रहा है, कि married couple को मजबूर नहीं किया जा सकता, एक दूसरे के खिलाफ, loyal रहने के लिए किसी भी panel punishment की वज़य से, रहना है रहे, नहीं रहना नहीं रहे, ठीक है, फिर उसके बात करते हैं, Supreme Court किसी भी अपने judgment को review कर सकता है, कि जो review की जो power है, उसमें देख रहे हैं, Supreme Court किन-किन चीज़ों में review जो verdict कर सकता है, वो किस तरीके से कर सकता है, ठीक है, तो अगर वो यह find करता है, वो देखता है, कि इसमें कुछ ना कुछ evidence, नया evidence देखने को मिल रहा है, ठीक है, किसी तरीकी का error दिख रहा है, और sufficient reason उस cases में, ठीक है, इस case में case का नाम ध्यान अपने को कुछ जरूरत नहीं है, 9 principal है, कुछ ठीक है, और उसमें उसमें कही थारी बाते कहीं है, ठीक है, तो आप देखे, इसमें कुछ main चीज़े आपको ध्यान यह रखने है, कि 30 day के अंदर इसकी petition डालनी होती है, अगर को extraordinary situation नही नेशनल पार्क केरला में है, और fishing cats जो है, वो mangrove forest, सुंदर बन और put hills of Himalaya, गंगा, ब्रमपुतर रिवर और western dhards में मिलती है, ठीक है, इन दोनों में से आपको correct statement बतानी है, कौन सी है, ठीक है, तो पहली statement जो है, आपकी भीतर कनी का नेशनल पार्क केरला में नहीं, उड सही है, मतलब C answer आपका correct answer होगा, ठीक है, तो ओडिसा ने क्या किया है, दो साल का conservation program चला है, किसके लिए, fishing cats के लिए, कहां भीतर कनी का नेशनल पार्क में, noctural है, मतलब रात में active होती है, state animal हैं किसकी, West Bengal की, और यह सारा इनका habitat area है, जो उसमें पहली से कोश्चन में लिख जादा available है, ठीक है, चले, next question अब देखते हैं, इसको solve कीजिए, तो आपको बतानी है कि इसमें correct statement बतानी है, कि इनमें से कौन सा correct option है, ठीक है, तो इसमें ही कहा रहा है, MSF is a window for scheduled bank to borrow overnight from RBI in an emergency situation when interbank liquidity drives up completely, ठीक है, तो यह एक्तम सही statement है, तूसरा कहता है, रापो rate is a rate at which RBI lent money to the commercial banks, while MSF is a rate at which RBI lent money to the scheduled bank, यह भी सही एक्तम, ठीक है, next है, under SLR, commercial banks are mandated by RBI to maintain stipulated portion of their deposit in form of liquidity, liquid asset, cash, gold and मतलब government securities कह सकते हैं, यह भी सही है, ठीक है, next है, CRR is an amount of liquid cash that bank has to maintain with RBI as a percentage of their total deposit, यह भी सही है, तो all of the above क्या है, आपकी correct statement है, तो आपको इसमें समझना होगा, कि क्या आपको जानना होगा, आपको CRR जानना होगा, आपको SLR जानना होगा, आपको MSF जानना होगा, ठीक है, यह तीन चीज़ें आपको इसमें जाननी पड़ेंगी, ठीक है, और mainly आपको MSF और किसके बीच में, और साथ में आपको क्या जानना है, रैपो रेट, रैपो रेट भी जानना होगा, ठीक है, तो यह सब आपको चीज़ें यहाँ पर समझनी होगी, जो आपका किसमें आता ह बेसिक में आता है, हम थोड़ा समझ लेते हैं, देखे, CRR क्या होता है, कुछ minimum amount होता है, जो हर बैंको को अपने NDTL का net demand and time liability का कुछ percentage रखना पड़ता है, किसके पास RBI की तिजोरी के पास, जिस पे इन्हें interest नहीं मिलता, उसे कहते हैं CRR, SLR होता है कि बैंको को अपने NDT demand and time liability का कुछ percentage रखना पड़ता है, अपनी खुद की तिजोरी में, liquid asset में, liquid asset क्या होगा, gold, पैसा, यानी cash या फिर government security, ठीक है, next है repo rate, repo rate में क्या होता है, RBI पैसा देता है, कि इनको बैंको को देता है, ठीक है, और क्या नाम है, इस ते अपना percentage लेता है, ठीक है, repurchase obligation, मतल security लेता है, ठीक है, बट अगर इसी तरीके से repo rate होता है, इसी तरीके से reverse repo rate होता है, ठीक है, तो अगर सारे option जब bank के पास खतम हो जाएं, तो वो किस में पैसा ले सकता है, marginal standing facility में पैसा ले सकता है, bank RBI से, तो marginal standing facility में पैसा लेने के लिए उसे क्या करना होता है, वो अपनी SL तो अगर इसके उपर पैसा लेना है तो जो यह maintain करना था यह ब्रीच हुआ तो इसके लिए इसमें प्लस वन या कुछ extra charges लगा दिये जाते हैं इसलिए MSF को क्या कहा जाता है MSF को कहा जाता है पैनल रेट भी या वो एक ही है तो यह कुछ points आपको ध्यान रखने है economy के basic में ठीक है तो वो सारी की सारी चीज़े मैंने यहां पर बता दी ठीक है तो RBI क्या कर रहा है Reluctation कर रहा है Marginal Standing Facility के scheme में 30 September 2000 तर ठीक है तो MSF क्या होता है जिसमें bank क्या करता है emergency situation में पैसा ले सकते हैं ठीक है अपनी liquidity को पूरा करने के लिए किस से RBI से ध्यान रखना वो किस पे लेंगे अपनी security के उपर SLR की security के उपर ले सकते हैं ठीक है तो आप यह सारे के सारे points देख सकते हैं सारे वही points है जो question में दिये हो है ठीक है तो कोई changes उसमें है नहीं ठीक है सारी चीज़े मैंने समझाई दिये आपका की नेशनल ब्राद मिशन एम तो कनेट 25 लाग ग्राम पंचायत in the country and to provide 100 Mbps connectivity to all ग्राम पंचायत थीक है next is dark fiber is an unused optical fiber that has been laid but not currently being used ठीक है तो इसे कहते हैं dark fiber मतलब fiber है बट उसमें अभी क्या नाम है जान नहीं गई है तो पहली statement आपकी गलत है ministry of finance के अंडर नहीं आता है commercial industry के अंदर आता है second statement सही है भारत net flagship program है कौन implement कर रहा है भारत broadband net BBNL कर रहा है और इसमें 25 लाग नहीं धाई लाग है तो यह भी गलत statement है 100 MPPS कहतो रहे हैं अच्छी बात है बट अभी तक कहीं यह पहुंचा नहीं है ठीक है next बात करते है dark fiber के बारे में बात करते हैं एक्दम सही statement है तो आपका correct statement हो जाएगी 2-4 यानी correct answer हो जाएगा A ठीक है चले तो वही है DPIIT Department of Promotion of Industry and Internal Trade है वो यह scheme को क्या कर रहे है जो तमिल नाड़ू में जो पोशन था उसका tender खतम कर रहे है किसी प्रॉब्लम क्यों जैसे किस tender है Ministry of Commerce Industry के अंदर आता है DPVIT ठीक है यह point आपको धियान रखना है भारत net जो है वो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट किसके अंदर है भारत Broadband Network Limited ठीक है किस ministry के अंदर Department of Telecommunication Ministry of Communication ठीक है चले नास देखते है National Optical Fiber Framework ठीक है इसमें क्या किया जा रहा है 25 2.5 लाग जो ग्राम पंचायत है उन्हें क्या किया जाएगा 100 Mbps की स्पीड से connect किया जाएगा फिर उसके बात करते हैं हम लोग पूरा जो फंड है उसे फंड कौन कर रहा है Universal Service Obligation Fund यह वर्ड आप दिया रखना ठीक है यहां से इसको पूरी funding मिल रही है ठीक है अब उसके बात करते हैं यहां पर डार्क फाइबर क्या होता है ऐसा फाइबर जो बिचात हो गया दिया ग चलिए पूशन यह है कि 73rd और 74th Constitutional Amendment Act जो है वो किन प्राइम मिनिस्टर के समय में आये थे इन अक्ट होए थे ठीक है तो इस तरीके की पूशन बनते रहते हैं जवालना नहरू इंद्रा गांधी पीवी नरसिंभा राओ या अटल भ्यारी वाच पई तो किसके लिए पीवी नरसिंभा राओ के समय में यह आये थे तो correct answer will be C चलिए नेक्स्ट कोश्चन है पीवी नरसिंभा राओ जी के बारे में सारी statement दी गई है आपको इसमें से बतानी कौनसे statement सही है ठीक है तो पढ़िए ज़रा statement को फिर बताईए तो पहले statement यह कहता है कि यह 9th Prime Minister के इंडिया के एकदम सही statement इन्होंने सहरसा पाम पान करके एक हिंदी ट्रांसलेशन किया था एक देलगू literature का ठीक है तो वो भी सही है एकदम नेक्स्ट है यह economic liberalization लाए थे इंडिया में 1991 सही बात ऐसे टाइम बने थे लुक इस्ट पॉलेशी भी इंडिया के लिए लेके आया थे ठीक है नीकर टाइम में 10 और में हुई थी तो एकदम all the above are the correct statement सारी statement सही है ठीक है तो क्या है year-long celebration चलनाने की बात की जारी तिलंगाना नेक्स्ट बात करने है पीवी नरसीमबर आओ कहां पैदा होते हैं है थे राबाद में पैदा होते हैं नाइंथ प्राइम मिनिस्टर थे सहस्तरा पान जो है हिंदी ट्रांसलेशन यह उन्हों तमिल नॉवल का किया था ठीक है economic liberalization लाए इतराइल के साथ relation अच्छे किये लो question के form में जितना भी था मामला उससे related मसाला हमने कर लिया ठीक है चलिए नेक्स्ट कोश्चन है संकल पर्व किस ने लॉंच किया इसे लॉंच किया तो संकल पर्व किस ने लॉंच किया Ministry of Transport, Ministry of Culture, Ministry of Science and Tech या Ministry of Environment तो Ministry of Culture ने इसे लॉंच किया है क्या है इसमें प्लांट किये जा इससे पहले और सारे कई प्रोग्राम चल रहे हैं जैसे नगरवन स्कीम ठीक है, कंपनसेट्री एफॉर्ट एफॉर्स्टेशन फंड ठीक है, कंपा, C.A.M.P.A. जिसमें क्या होता है अगर कोई भी लेंड जो है वहाँ पे अगर कोई भी इंडिस्ट्री डाली जाती है तो जैपुर और उडिसा ने ऐसा किया है कि भाई अगर वहाँ पे कोई भी नई कंपनी को दिया जा रहा है तो उन्हें क्या करना होगा, कोई भी अगर लाइसेंस लेना है सिवे सुसाइटी को भी तो उससे क्या लेना करने होगे, प्लांट्स लगाने पड़ेंगे, ठीक है, तो यह कुछ initiative है आप लिख सकते हैं, ठीक है, नेक्स्ट है, इंडिया AK-203 assault rifle और KA-2262 light utility helicopter किस country से purchase करने जा रहा है, ठीक है, तो यह question आपके सामने है, USA से करने जा रहा है, UK से करने जा रहा है, France से करने जा रहा है, Russia से करने जा रहा है, तो इंडिया किस से करने जा रहा है, तो यही पूरी statement है, ठीक है, AK-203 assault rifle और KA-226T light utility है helicopter, तो किस से purchase करने जा रहा है, Russia से, और S-400 की deal तो हमारी पहले ते जिन चल रही है, missile defense system जो है, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट है, यह कुछ है, एक news आप तपड़ा ध्यान रखिएगा, सबरी माला से related question को आपके से उन्हें आप इसे वापेस review कीजिए, इसके अंडर article 25 में क्या आता है, religious freedom के बारे में आता है, ठीक है, तो यही कुछ था, थ्यान रखिएगा, article 25 किस से related बात है, religious freedom से related है, ठीक है, नेक्स्ट है, मपीला अपराइसिंग से related, बहुत सारी चीज़े, बहुत चीज़े news में आती जा र ठीक है, यह नाम आप बस ध्यान रखिएगा, कि मपीला जो रिवोट था, मपीला रिवोट जो था, इसके कौन से यह head थे, कब हुआ था, 1921 में हुआ था, ठीक है, यह कुछ पॉइंट आप बेसिक से इसमें ध्यान रखिएगा, जो आगे चलके हिंदू-Muslim क्या बन गया ठीक है, ठीक है, तो यहां पर हमने जितने भी हमारे करन्ट अपेर के MCQ थे, ठीक है, आँस के डिट के, ठीक है, वो सारे हमने खतम कर लिए, ठीक है, अब हम आ जाते हैं वापिस अपने static portion पे, static portion में हम लोग कर रहे हैं, अपना Indian polity कर रहे हैं, ठीक है, और Indian polity में अभी तक हम लोग खतम कर चुके हैं, वो हम लोग कर चुके है, preamble of Indian constitution, ठीक है, making of Indian constitution, फिर उसके बाद हम लोग कर चुके है, historical background of Indian constitution, फिर उसके बाद हम लोग क्या कर चुके है, historical background के बाद, हम लोग ने कर लिया amendment in Indian constitution, जिसमें हमने जो amendments हैं, उन्हें नहीं पढ़ा है, amendment के तरीके प साथ साथ पढ़ते जाएंगे तो इन्हें रटने की कोई दूरुत नहीं है ये सारे के सारे पूरे पॉलिटी के साथ ही चलते जाते हैं फिर उसके बाद basic structure था basic structure हमने कर लिया और हमने तात में क्या कर लिया salient feature of Indian constitution कर लिया तो तकरीबन हमने इतना सारा कर लिया है जो हमारा एक MCQ का first एक पूरा slot बना दे ठीक है तो हम लोग अभी इसके बाद एक करेंगे पूरे के पूरे इतने चैटर्स के जितने ज़्यादा MC MCQ बन सकते हैं उन सभी MCQ का एक वीडियो बनाएंगे और इसमें सारे MCQ को क्या रहेंगे solve करने की कोशिश करेंगे ठीक है बट वो अभी करेंगे क्योंकि अभी उसका काम बचा होगा है ठीक है तो हम लोग अभी जो करने जा रहे हैं वो वीडियो आजाएगी जल्दी ठीक हर एक लेक्चर में एक टॉपिक खतम हुआ है ठीक है तो आप ये सारी पुरानी वीडियो देख लीजी अच्छे से ठीक है जब भी हमारा MCQ खतम होता है तो उसके बाद static portion स्टार्ट हो जाता है तो ये सारी वीडियो आप देख लीजे क्योंकि इसके बाद अभी जो है इस phase part 1 of Indian constitution कौनसा chapter union and its territory union and its territory hand writing के लिए माद करना है इस पे लिखने के भी आदरती बनी है union and its territory तो देखिए part 1 है इंडियन when तक कहां से कौन से article है article 1 से लेके article 4 तक इसके अंदर आता है ठीक है article 1 to article 4 अब आप लोगों को बहुत लोगों को लग रहा होगा कि हमें notes नहीं मिल रहे दूसरा option है ही नहीं ठीक है आपको लक्षमी कांथ तो पढ़नी ही पढ़ेगी और लक्षमी कांथ क्या है पहले से ही notes के form में बनी हुई है वो पहले से ही notes के form में बनी है तो उसके आप notes और बनाए इससे better है आप लक्षमी कांथ ही पढ़ते रहें ठीक है और लक्षमी कांथ में बाद में जब आपको notes बनाने हैं तो केवल आप उन points के notes बनाएं जो आप भूल जाते हैं जो आपको याद नहीं रहें ठीक है तो उन चार line को यह नहीं कि जब आप सोगी बार पढ़ें तब अभी तब खोजें आप अभी से उनको खोज लें कि आपको पता रहे कि जब आप लक्ष्मी कांग पढ़ें तो आपको पता रहे कि अच्छा यह सारी चीज़ें इंपोर्टेंट हैं और यह इस तरीके से तो इसमें जो आर्टिकल आते हैं वो आर्टिकल आते हैं कितने हमारे एक से चार तक ठीक है तो अब देखते हैं हम लोग अब हमको चार जो आर्टिकल है इन चार आर्टिकल को बहुत अच्छे से समझना होगा ठीक है तो आर्टिकल नंबर बन ठीक है इसको समझते हैं देखिए आप एक बात हैं रखेगा कि इंडियन पॉलिटी में जो पूरे का पूरा आपको यूपिसी और अधर एक्जाम्स क को रटने के साथ साथ आपको चीजों को समझना बहुत जाला जरूरी है ठीक है कि बेसिक उसका थीम क्या है क्योंकि हर चीज़ आपको रठी नहीं पाएंगे यूपिसी में इतना सारा मटेरियल है ठीक है चले तो आर्टिकल बन कहता है इंडिया इस भारत शेल बी यूनिय ठीक है क्या कहता है इंडिया इस भारत शेल बी यूनिया आप स्टेट एक आज ये स्टेट में जो लिखी नहीं है एंड नौट फेडरेशन आप स्टेट ठीक है तो हम कुछ की वर्स को देखते हैं मतलब क्या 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 कह रहा है इंडिया इस भारत शेल बी यूनिया आप स्टेट and not federation of state लिखा नहीं हुआ है यह federation of state बट यह मैंने add कर दिया है यह वाला लिखा नहीं हुआ है बट यह सब लिखा हुआ है इंडिया यह भारष शल भी union of state ठीक है rather than federation ठीक है तो अब हम बात करते हैं कि इंडिया जो है पहली चीज़ा आपको ध्यान रखते हैं कि article 1 में नाम बताता है क्या बताता है article 1 किन चीदों के पारे में बताता है एक तो हमारे देश का नाम बताता है और उसकी territory बताता है तो पहली बात आर्टिकल बन में दो नाम हमारे देश के देखने को मिलते हैं एक इंडिया और एक भारत यह रहा है क्योंकि बहुत हो ने कहा कि इंडिया नाम हटा दिया जाए थोड़ा आरब लिंग दिखाता है और यह हो यह हो बट सुप्रीम पोर्ट ने इस बात को पुरी यूनिया ओफ स्टेट होगा ना कि फेडरेशन होगा तो इसके लिए जब भी आप करें तो कंपेर करें किसे इंडिया और यूएस को ठीक है तो यूनिया ओफ स्टेट कहां देखने को मिल रहा है आपको इंडिया में और फेडरेशन ओफ स्टेट कहां देखने को मिल रहा ह तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि यूनियन का मतलब मा बेटे या मा बच्चे का रिष्टा और यहां पर बॉइफ्रेंड गर्फ्रेंड का रिष्टा आप इसे समझ सकते हैं ठीक है कि आज बहुत ज्यादा प्यार है मुहपत है और कल उत्रेखानी शुरू हो जाए कब ब चीडूल 1 अवफ इंडियन कॉंस्तियूटिटूचन मतलब आर्टिकल 1 में नहीं लिखा हूँ है उनका नाम वह उसके लिए कए लिए कि आप शिडूब 1 में जाओ जो पीछे लिस्ट बनी हुई है उस शिडूल का मतलब क्या है लिस्ट तो उस लिस्ट में लिखा हुआ है कि कौन कौन से state है, कौन कौन सी UBs है इंडिया के अंडर, ठीक है, तो article 1 क्या कहता है, हमें name बताता है, territory बताता है, ठीक है, किस में schedule 1 में दिया हुआ है, ठीक है, दूसरी बात, यहाँ पे पूरी तरीके से क्या क्या territories हैं, तो territories हैं आपकी state, union territories, और territories acquired by इंडिया at any time, ठीक है तो यह हो गया आपका article 1 खतर, ठीक, तो इतना ही समझना है आपको article 1 में, चलिए, अब बात करते हैं article number 2 की, article number 2 क्या कहता है, article number 2 कहता है, admission and establishment of new states, ठीक है, ध्यान रटने वाली बात है, which are not part of India, यह वाली लाइन आप घ्यान रखना बहुत जादा, second और third जो article है, यह confusion create करते हैं, क्या करते हैं, confusion create करते हैं, तो यह कह रहा है, admission and establishment of new states, not part of India, अगर कोई ऐसी territory जो इंडिया का part नहीं है, उसको इंडिया में add करने का और उसे establish करने का, तो यह जो power मिल रही है, यह किसमें म मिल रही है, तो यह कौन कर सकता है, यह कर सकता है, Parliament of India कर सकता है, उसी को यह power मिली हुई है, जैसे मान के चलिए, कि यह हमारा प्यारा देश इंडिया, ठीक है, और कोई ऐसा, जो पाकिस्तान का part है, ठीक है, मतलब कोई भी area, और वो पाकिस्तान की खिलाफ चला जाए और ब समझेगा, Article 3, 2 किसके लिए, Admission and Establishment of New States, which are not part of India, जो इंडिया का part नहीं है, ठीक है, अब हम बात करते है, Article 3 के बारे में, ठीक है, Article 2 और 3 के बीच में, डिफरेंस यहां रखिएगा, बहुत सिंपल है, Union and Miss Territory में, ऐस सच इतनी कोई प्राबलम वाली बात नहीं, बहुत स स्टेट बनाना है, कोई स्टेट, दो स्टेट को मर्ज करना है, ठीक है, एक स्टेट को तोड़के दो स्टेट बनाने है, नाम चेंज करना है, बांडरी चेंज करना है, कुछ भी करना है, किसके existing स्टेट, मतलब जो स्टेट हैं अभी, ठीक है, जो स्टेट मौजूद है, त दो स्टेट को तोड़के एक स्टेट बना देना, ये सब पावर किसके अंडर है, आर्टिकल 3 के अंदर है, ठीक है, मतलब जो existing state है, ध्यान रखना है existing state की बात हो रही है, और आर्टिकल 2 में क्या थे, जो इंडिया के पार्ट ही नहीं है, which are not part of इंडिया, वो territory जो इंडिया क पार्ट ही नहीं हो, ठीक है, तो ये बात आप समझ गए, आर्टिकल 3 और आर्टिकल 2 के बारे में, ठीक है, तो इस तरीके से कौन करेगा ये, ये भी ध्यान रखी गए, सारी पावर किसके पास है, by Parliament, बहुत ज्यादा important है अभी के लिए, क्योंकि आर्टिकल 370 हटाया गया ठीक है, तो इसके कारण क्या हुआ, एक UT को क्या बना दिया गया, दो UT, एक UT बनाया गया और एक तरीके से, दो UT बना दिया गया, ठीक है, तो ये जो किया गया, ये आर्टिकल 3 की पावर के अंडर किया गया, ठीक है, चलेगे, अब next हम देखते हैं, कि अगर Parliament में आपको ऐ तो पहला प्रोसीजर ये है, कि आर्टिकल 3 के अंदर आपको increase, decrease, नाम चेज करना, दो स्टेट को मर्ज करना, एक स्टेट को तोड़के दो स्टेट बनाना है, तो पहली चीज़ ये है, कि ऐसा बिल जाएगा, किस के पास, ऐसा अगर कोई बिल लेके आना है, तो पहले आप president किसको भेजेगा, state के पास भेजेगा, जो भी concerned state है, जिनका नम change किया जा रहा है, यह कुछ भी किया जा रहा है, तो फिर वो state अपने views भेजेंगे किसको, वो अपिस president को भेजेंगे अपने views, जिसके लिए time mention कुछ भी नहीं है, ठीक है? एक बात यहां रखेगा, एक बार state ने अपने व्यूस भेजे तो ना तो president और ना parliament इनके व्यूस से bounded नहीं है मतलब पूरी तरीके से authority किसकी है पार्लेमेंट की है वो जो चाहे कर सकता है किसी भी चीज़ को इनका नाम बदलने और इनका area कम जादा करने से related ठीक है और एक बात और ध्यान रखेगा अगर कोई नया amendment add किया जाता है ठीक है तो भी कोई जरूरत नहीं है कि state से आप parliament बार-बार ये बात पूछे ठीक है कि हम ये change करने जा रहे हैं तो यहां से एक statement निकल के आती है जो statement आपको ध्यान रखनी है कि India is an indestructible union of destructible state मतलब इंडिया में state तो खतम हो सकते हैं बट union कभी खतम नहीं हो सकता है ठीक है तो इसके बारे में second point आप ये समझके रखे कि parliament जो है इंडिया का जो political map है उसको redraw कर सकता है तो parliament can redraw political map of India according to its will अगर ये statement आया तो ये statement बिलकुल सही होगी ठीक है चलिया नेक्स देखते हैं आर्टिकल 4 क्या कहता है आर्टिकल 4 कहता है ये कि अगर अब देखते हैं आर्टिकल 4 क्या कहता है आर्टिकल 4 यह कहता है देखे बड़ा सिंपल तर्म आपको समझना है कि अगर कोई भी चेंजे या अमेंडमेंट के जा रहे हैं आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 में ठीक है किसी भी तरीके के changes हो रहे है article 2 और article 3 की वज़े से तो ये नहीं आएगा किसके अंडर article 368 के अंडर जो हम पहले ही कर चुके है amendment and Indian constitution के अंडर मतलब क्या नहीं चाहिए special majority नहीं चाहिए तो कैसे हो जाएगा ये हो जाएगा simple majority से तो अगर जम्मू एंड कश्मीर स्टेट री और्गनाइजेशन एक्टियाम एंड बंडाया तो वो किस majority से पास हुआ होगा simple या special तो वो हुआ होगा simple majority से तो अगर कोई भी current affair भी आप पढ़ते चलें तो ये ध्यान रखें आपको ध्यान रखना होता है कि simple majority से हुआ है या पिर special majority से हुआ है तो ये point आप ध्यान रखेंगे ठीक है चले अब उसमें एक और बात ध्यान रखेगा कि इसमें ये एक और कह रहा है चीज़ कि अगर कोई भी change इसमें हो रहा है article 2 & 3 में तो वो किसमें नहीं आएगा article 368 में नहीं आएगा ठीक है और दूसरी बात ये भी है कि किसी भी तरीके का जो amendment है ठीक है 1st & 4th schedule 1st & 4th schedule तो हम schedule of Indian constitution भी कर चुके है पुरानी वीडियो देखो अगर 1st & 4th schedule में कोई भी amendment हो रहा है तो ये क्या है supplemental है, incidental है, consequental है, 3 words इसने इस्तमाल किया इसका मतलब ये है कि किसी चीज़ के subordinate है मतलब इतना कोई खास मामला न ही है, तो जब इतना कोई खास मामला नहीं है तो इसके लिए simple majority इस्तमाल की जा सकती है, ठीक है, तो ये चारो आर्टिकल थे आपकी किस से related, union units territory से related, अब हम देखते हैं कि किस तरीके से evolution हुआ हमारे यहां पर other states का, ठीक है, तो सबसे पहले देखिए आजादी का जब समय आया, तो अजादी के समय option दिया गया, सभी states को जो प्रिंसली states थे, या तो इंडिया जोइन कर लो, या फिर पाकिस्तान जोइन कर लो, तो तीन states थे, जो कहीं जोइन करने को तयार में हो रहे थे, तो जूनागड, तो जूनागड को भारत ने कैसे अपनाया, referendum के थूँ, और उसका भारत में विले हो गया, भारत में integration हो गया, ठीक है, नेक्स्ट है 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 हैदराबाद, हैदराबाद को कैसे अपनाया, भारत ने कैसे अपने में मिलाया, police action के थूँ, ठीक है, नेक्स्ट है, जम्मो कश्मीर, जो recently news में रहा, इसके कैसे अपनाया, भारत ने कैसे मिक्स किया था अपने में instrument of accession से ठीक है तो यह तीन states को इस तरीके से अपने में जोड़ा अब points जो मैं बता रहा हूं इन points को ध्यान रखेगा कि जो integration हुआ था princely states का भारत में वो ad hoc agreement था ad hoc यानी temporary agreement था तो जो princely state थे उनको लगा था कि कल हम आजाद हो जाएंगे ठीक है और भारत भारत ने अपने view में यह किया इंडिया ने अपने view में यह किया कि यह जो ad hoc agreement है यह कल खतम हो जाएगा मतलब जो तुम्हें special privilege दिये वो खतम है उसके बाद कोई मामलाई शुरू हो गई तो इसके लिए 1948 में कमिटी बनाई गई ठीक है linguistic provincial committee किसकी अध्यक्षता में SK धर की अध्यक्षता में इसलिए से धर commission भी कहा जाता है ठीक है और इसने यह कहा कि भाईया जो आप भाशा के अधार पर राज्य बनाना चाहते हैं उसे ना बनाए आप किसके अधार पर बनाए एड्मिनिस्ट्रेटिव convenience के हिसाब से बनाए कि आपको administration करने में असान हो ना कि आप भाशा के अधार पर बनाए ठीक है तो इसके लिए फिर से वापिस लोगों ने और थोड़ा कहा कि नहीं भाई यह सही नहीं है तो 1948 में वापिस एक कमिटी बनी जे बीपी कमिटी क्या बनी जवाहर लहरू वल्लब भाई पटेल अपीता भाई सीता रमया कमिटी ठीक है और इसने भी यही कहा कि कि इसके हिसाब से बनाया जाए Administrative convenience के हिसाब से ही बनाया जाए फिर उसके बाद चीज क्या होई अक्टूबर 1953 ठीक है 1953 सॉरी पॉत्ती श्रीरामलू ठीक है कॉया नाम था पॉत्ती श्रीरामलू ठीक है Congress के लीडर थे ठीक है इन्हों इनकी death हो गई कितनी 56 day की hunger strike के बाद ठीक है 50 day की hunger strike की इन्होंने जिसके बाद इनकी death हो गई क्योंकि यह demand कर रहे थे linguistic state की और तब जाके पहला इंडिया का first linguistic state बना कौन सा आंधर प्रदेश कौन बना आंधर प्रदेश और किसको अलग करके इसके लिए अलग किया गया तेलगू speaking public को जो तेलगू speaking people थे कहां के मदरास के उन्हें अलग करके इसे बनाया गया ठीक है चलिए अब हम बात करते हैं October 1953 हो गया अब जब यह बन गया तो इसके बाद अधर जो लोग 1953 स्वरी 1953 ठीक है तो इसमें जो फैजल अलग कमिशन बनाया गया फैजल अलग इसके हट थे State Reorganization Commission भी कहा जाता है State Reorganization Commission ठीक है तो यह बनाया गया तो इसमें जो मेंबर थे कौन कौन थे फैजल अलग थे कम पानी कर थे आपको मेंबर ध्यान रखने और HN कुन रूज यह तीन मेंबर थे इन्होंने कहा कि देखो जो language base है उसे तो मान लिया ठीक है और इन्होंने कहा बट one language one state का जो concept है ठीक है वो इन्होंने reject कर दिया मतलब language base तो माना बट one language state reorganization act आया कौन सा 1956 ठीक है इसके थुरू क्या बना आपका 7th constitutional amendment act 1956 ठीक है तो इन दोनों के थुरू एक नवंबर को जो पुरानी जो सूची थी या पुरानी जो list थी states की वो पूरी खतम कर दे गई और वस्ट नवंबर 1956 को आपके कितने states बनते हैं 14 states और आपके बनती है 6 union territory ये point आपको ध्यान रखना अगर पूँच है फस्ट नवंबर 1956 को कितने थे 14 states 6 union territory और state reorganization act 1956 17th constitutional amendment 1956 ने इतने state और union territory बनाए अब आँ बात है इसके बाद जो नए state बने उनके बारे में जानना होगा नए UT जो बनी उनके बारे में जानना होगा ठीक है तो इसके लिए जो पूरी listing है आपको लक्षमी कान में मिल जाएगी ठीक है अब आपको ध्यान क्या रखना है उस list में सबसे बड़ी बात है मतलब formation of new states है ठीक है formation of new states जो है after 14 ठीक है उनके बारे में क्या-क्या ध्यान रखना है आपको मैं बताता चलता हूँ आप समझते चलिएगा चीजों को ठीक है तो देखिए इसमें पहली चीज़ आपको chronological order ध्यान रखना होगा सबसे important point आपसे पूछेगा कौन सा state पहले बना दूसरा बना तीसरा बना मतलब किस तरीके से state बने और इसे किस तरीके से कर देगा कि आपको chronological order में लगाना होगा year के उपर नहीं पूछेगा आपको रटने की ज़रोत नहीं आपको थोड़ा ध्यान रटना होगा तो है कि गुवा पहले state बना कि तमिलनाडू बना कौन सा state पहले state बना ताकि आप क्या करें है option struck out कर पाएं जब हम MCQ करेंगे तो इन सब चीजों को करते चलेंगे तो हम देखते चलते हैं देखे क्या क्या है 1953 में आंधरा बनता है तेलगू speaking जो population है उसे मद्राज से अलग करते हैं 1960 में महराष्टर एंड गुजराथ दो नए state बनते हैं 1961 में दादर और नगर हवेली ये एक क्या बनती है union territory बनती है क्या बनती है union territory बनती है कैसे बनती है जो किसका पार्ट थी पॉर्टूगल का पार्ट थी किसके पास थी पॉर्टूगल के पास थी और इसके लिए एक amendment आया 10th constitutional amendment act 1961 तो अब मुझे आप बताईए 10th constitutional amendment act 1961 जो है वो article 2 के अंडर आया होगा कि article 3 के अंडर आया होगा ये सवाल आप comment section में इसका जवाब दीजिए पका ठीक है नेक्स्ट गोवा दमन्दिव जो है 1962 में यूटी बनाया गया इंडिया का ये भी पॉर्टुगीज से अक्वायर किया गया और इसके लिए जो amendment लाया गया था वो था 14th constitutional amendment act 1962 तो अब आप फिर बताईए किस आर्टिकल के अंडर के लिए चेंज करके लाया हो गया होगा आर्टिकल 2 के अंडर या आर्टिकल 3 के अंडर ठीक है चले नेक्स्ट है 1962 पॉंडिचेरी यूनियन टेरिटरी बना इंडिया का ठीक है फ्रेंक्स से अक्वायर किया गया 14th constitutional amendment act 1962 के अंडर ठीक है नेक्स 1963 में आपका नागालेंड बना स्टेट 1966 में 1966 में तीन स्टेट आए हर्याना, चंदीगर और आपका हिमाचल परदेश ठीक है चंदीगर आपकी यूटी बनी 1972 में तीन स्टेट आए मनिपूर, त्रेपुरा और मिघाले 1975 में सिक्किम को भारत में जोडा गया, ठीक है इसके लिए एक आर्टिकल डाला गया, आर्टिकल 2A ठीक है, ध्यान रखेगा दो amendment related है, किस से सिक्किम से related, एक तो है 35th constitutional amendment act 1974 ठीक है जिसमें इंडिया का क्या बनाया गया, उसे associated state बनाया गया, और उसके बाद है 36th constitutional amendment act, ठीक है 1975, जिसमें इंडिया का उसे क्या बनाया गया, फुल state बनाया गया, ठीक है, फिर उसके बाद ध्यान रखेगा 371 ठीक है, कौनसा आर्टिकल 371 एप, और इसमें क्या बनाया गया, special provision दिया गया for administration of Sikkim ठीक है, चलिए, नेक्स्ट उसके बाद देखते है 1987, ठीक है 1987 में तीन state बनके आए कौन-कौन से मिजोरम, अरुनाचल परदेश और गोवा, कौन-कौन से मिजोरम, अरुनाचल परदेश और गोवा नेक्स्ट है, आर्टिकल, फिर आया जम्मो एंड कश्मिर एंड लग्दाग, ठीक है, दो नई यूटी आपकी बनी, तो इस तरीके से इन सारे स्टेट का evolution हुआ, अब हम बात करते हैं कि क्या आर्टिकल तीन के अंडर, यूनियन गौवर्मेंट के पास या पार्लामेंट के पावर ये पावर है कि इंडिया का कोई भी territory जो है, वो किसी दूसरी country को दे सकता है, ठीक है, ये question पूछा जाता है, ठीक है, तो ये question का जवाब Supreme Court ने दिया कि इसमें बेरु बारी यूनियन केस 1960 में, ठीक है, किसमें दिया दिया लखेगा किसी दूसरी country को देने की, ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, amendment करना ही पड़ेगा, ठीक है, तो ये बात यहाँ पर सामने आई, ठीक है, बट आगे चलके Supreme Court ने एक और बात की, ठीक है, कि Supreme Court अपनी जज्जमेंट जो है, दो countries के बीच में, उसको resolve करने के लिए किया जा रहा है, तो amendment की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एक executive action के through भी किया जा सकता है, ठीक है, तो ये पूरा का पूरा जो chapter था, आपका union and its territory का ये पूरा हमारा आज कतम हो गया, ठीक है, तो अभी जो हम लोग class में जो भी करेंगे, हम लोग वो हम करेंगे एक class लेंगे जिसमें हम जितना भी हमारा पहले की जितना chapters होए, union territory से पहले के उन सभी के हम सारे MCQ करेंगे, तो please आप उन सारे भी chapters को पढ़ लिजे लक्षमी कान से, जितनी जल्दी हो ताकि हम लोग उससे related MCQ कर सकें, so thank you, best of luck, take care, but take care नहीं, उससे पहले ध्यान रखिए, आप लोग अगर चाहें, तो मुझे contact कर सकते हैं इस number पे, यह मेरा channel है Relixion Study, यहाँ पे आप जॉइन कर सकते हैं, और आप code कर सकते हैं, इस्तमाल Allo Quadrico to get 10% discount on and academy subscription, so thank you, best of luck.